कि आरटीडीसी एक बार पटरी पे वापस आए। पिछले बजट में राजस्थान के मुख्यमंत्री जी ने पिछले बजट में पर्यटन विकास कोष का गठन किया और वो राशि है 500 करोड़ रुपए। वो पर्यटन विकास के लिए गठन किया जा चुका है।
राजस्थान पर्यटन विकास निगम के नवनियुक्त अध्यक्ष धर्मेंद्र सिंह राठौड़ का अजमेर पहुंचने पर भव्य स्वागत। पूर्व विधायक राजकुमार जयपाल के निवास पर हुआ स्वागत सम्मान समारोह। स्वागत समारोह के बाद उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि अजमेर को पर्यटन हब के रूप में विकसित किया जाएगा। तारागढ़ पर रोप-वे लगाया जाएगा। जल्दी आप देखेंगे कि आरटीडीसी की अर्थव्यवस्था पटरी पर आएगी। उन्होंने केंद्र सरकार से पुष्कर मेड़ता रेल लाइन निर्माण का आग्रह किया है, जिससे कि अजमेर जिले में पर्यटन का समुचित विकास हो सके। राठौड़ ने कहा कि राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने पिछले बजट में 500 करोड़ के पर्यटन विकास की स्थापना की। इस कोष से राजस्थान प्रदेश एवं अजमेर जिले में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए योजनाबद्ध तरीके से कार्य किया जाएगा और राजस्थान पर्यटन विकास निगम की अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाया जाएगा। उन्होंने कहा कि राजस्थान पर्यटन विकास निगम के होटलों और रेस्टोरेंट्स में गुणवत्ता पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। राजस्थान पर्यटन विकास निगम के नवनियुक्त अध्यक्ष धर्मेंद्र सिंह राठौड़ शुक्रवार को अजमेर पहुंचे। यहां अजमेर क्लब चौराहा स्थित डॉक्टर राजकुमार जयपाल के निवास पर उनके लिए भव्य स्वागत समारोह का आयोजन किया गया, जहां शहर कांग्रेस के समस्त पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं ने उनका माला साफा पहनाकर भव्य स्वागत अभिनंदन किया। मीडिया से बात करते हुए राजस्थान पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष धर्मेंद्र सिंह राठौड़ ने कहा कि फाइव स्टार और सेवन स्टार तो नहीं, लेकिन अभी आरटीडीसी की जो आर्थिक स्थिति है, सबसे पहले हमारे पास जो चैलेंज है, हमारे आरटीडीसी के कर्मचारियों की तनख्वाह देने का, आरटीडीसी के कर्मचारियों का लीव एनकैशमेंट का, छुट्टियों का, उनका मेडिकल का और उनके ईपीएफ का। बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा कि आरटीडीसी एक बार फिर से पटरी पर वापस आए। पिछले बजट में राजस्थान के मुख्यमंत्री ने पर्यटन विकास बोर्ड का गठन किया और 500 करोड़ रुपए का बजट पर्यटन विकास के लिए दिया। हम इस प्रयास में हैं कि पर्यटन विकास बोर्ड का पैसा कहां-कहां खर्च किया जाए। 500 करोड़ की राशि से आरटीडीसी को फायदा होगा और पर्यटकों को भी सहूलियत मिलेगी।
और अजमेर जिला जो है पर्यटन के क्षेत्र में तो मैं समझता हूँ कि राजस्थान में, वैसे राजस्थान पर्यटन में देश में सबसे ऊंची जगह पे है। हालांकि ये बात सही है कि कोरोना ने पूरी मानव जाति को हिला के रख दिया और सबसे बड़ी दहशत, यानी हमने तो सौ सालों में इतनी बड़ी महामारी नहीं देखी जो छोटा सा एक वेरिएंट ने पूरी समूची मानव जाति को दुनिया में 600 करोड़ से ज़्यादा जो लोग हैं उनको हिला के रख दिया। तो इस कोरोना ने सबसे बड़ा थ्रेट अगर किसी सारा व्यापार और उद्योग जो था उसको मतलब एक तरह से चौपट कर दिया। जीडीपी देश की डाउन हुई और उस उसमें भी जो पर्यटन जो है वो सर्वाधिक प्रभावित हुआ है। पर्यटन उद्योग है जो कोरोना से सर्वाधिक प्रभावित हुआ है, क्योंकि टूरिस्ट नहीं आए भाई, जब आपको हवाई जहाज़ बंद कर दी, आवागमन पूरी तरह से ही बंद करना पड़ा, लॉकडाउन लग गया, तो चाहे वो टैक्सी के रूप में हो, चाहे होटल के रूप में हो, चाहे हवाई जहाज़ थी, ट्रेन थी, सारी बंद करनी पड़ी। तो सबसे ज़्यादा प्रभाव आया वो आरटीडीसी पर और पर्यटन उद्योग पे आया।
इसलिए अब कोरोना का ये ओमिक्रॉन वेरिएंट हालांकि अभी पूरी तरह से गया नहीं है, अभी भी हमें सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क पहनना बहुत ज़रूरी है, तो लेकिन फिर भी अब काफ़ी कुछ धीमा पड़ा है। इसलिए हम वापस पर्यटन उद्योग को पटरी पे लाएं, ये बड़ा चैलेंज है। हमारी जो आरटीडीसी की जो पैलेस ऑन व्हील है, जो पूरी दुनिया में उसका अपना बड़ा नाम है, उसको हम सितंबर में चालू करने की हम बात कर रहे हैं। उसमें और क्या अच्छा हो सकता है ये भी बात कर रहे हैं। यानी कुल मिला के आपको लगेगा कि पर्यटन के क्षेत्र में वापस राजस्थान बहुत तेज़ी से आगे बढ़े और अजमेर ज़िला तो मेरा गृह ज़िला है, नांद मेरा गांव है, तो मैं मेरा हमेशा मतलब नांद आना जाना रहा ही है, तो इसलिए मेरा जिम्मेदारी बनती है कि अजमेर ज़िले को मैं पर्यटन हब के रूप में इसका जितना हमारा हमारे जो लिमिटेशंस हैं उसमें अच्छे से अच्छा क्या कर सकें। जैसे तारागढ़ है, एक ऐसा पॉइंट है, ये भी टूरिस्ट के लिए मतलब हो सकता है। रोपवे है, अजमेर से पुष्कर जो ट्रेन चलती है, मैं आपके माध्यम से भी यहाँ के जो सांसद है उन सांसद से भी मांग करता हूँ कि भाई साहब कोई 25 के 25 सांसद बीजेपी से चुन के दिल्ली गए हैं, कोई एक काम तो बड़ा करा दो भाई। रेल मंत्रालय उनके पास है, तो एक जो अजमेर से पुष्कर की ट्रेन हुई, आपको याद होगा हमारी यूपीए की जो सरकार थी उस वक्त हमारे जो रेल मंत्री थे उस ज़माने में, और मुझे अच्छी तरह याद है कि पुष्कर का उस रेलवे स्टेशन का पुष्कर का जो उद्घाटन करने हैं हमारे मुख्यमंत्री जी और वो रेल मंत्री जी तत्कालीन वो आए थे, और हम सब कांग्रेस के नेता वहाँ मंच पे थे उस दिन, डॉक्टर राजकुमार जी, गोपाल बाहेती जी। है फाइव स्टार सेवन स्टार तो नहीं, लेकिन अभी जो आर आरटीडीसी की जो आर्थिक स्थिति है, सबसे पहले हमारे पास जो चैलेंज है वो हमारे आरटीडीसी के कर्मचारियों की तनख्वाह देने का, आरटीडीसी के कर्मचारियों का लीव एनकैशमेंट का, उनकी छुट्टियों का, उनका मेडिकल का, उनका ईपीएफ का। बहुत जल्दी आपको लगेगा कि आरटीडीसी एक बार पटरी पे वापस आए। पिछले बजट में राजस्थान के मुख्यमंत्री जी ने पिछले बजट में पर्यटन विकास कोष का गठन किया और वो राशि है 500 करोड़ रुपए, वो पर्यटन विकास के लिए गठन किया जा चुका है। उसका एग्जीक्यूशन करवाने की हम उसमें हम उसकी कोशिश कर रहे हैं कि पर्यटन विकास कोष का पैसा कहाँ कहाँ खर्च होना चाहिए। तो अगर 500 करोड़ रुपए पर्यटन के क्षेत्र में खर्च होगा तो नेचुरली आरटीडीसी को भी फायदा होगा और यहाँ के जो दुनिया के टूरिस्ट यहाँ आते हैं उनको फ़ायदा मिलेगा।
एक सवाल के जवाब में धर्मेंद्र सिंह राठौड़ ने कहा कि अजमेर के सांसद भागीरथ चौधरी बताएं कि उन्होंने अजमेर और पुष्कर के लिए क्या किया। हमारी मांग है कि अजमेर से पुष्कर और पुष्कर से मेड़ता के लिए ट्रेन चलाई जाए। वैसे तो वह बजट की बड़ी बड़ी बातें गिना रहे हैं, लेकिन इस बजट में अजमेर पुष्कर के लिए क्या किया वह बताएं। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा संसद में पेश किए गए बजट में राजस्थान को क्या दिया, पहले यह बताएं।
खड़े होंगे सारे यहाँ के नेता जो थे वो मतलब नसीम अख्तर जी, सब सब लोग जो पुष्कर के विधायक थे उस वक्त, सब लोग हम लोग मंच पे थे। जब ट्रेन तो चल गई, लेकिन उस ट्रेन की स्थिति क्या आज आपको पता है। हम उनसे ये मांग करते हैं कि अजमेर से पुष्कर, पुष्कर से मेड़ता अगर आप जोड़ देंगे, अभी भी बजट गया है, मतलब भारत सरकार ने जो वित्त मंत्री है निर्मला सीतारमण जी ने जो बजट पेश किया है थोथी बातें करने के अलावा। अच्छा बताइए, उस बजट में राजस्थान में पहली बात तो राजस्थान को क्या मिला है और राजस्थान में अजमेर जिले को क्या मिला है। हमारे जब एमपी यहाँ से सचिन पायलट जी थे, उस वक्त का आप अगर लेखा जोखा देखोगे तो आप देखिए उस वक्त क्या क्या नहीं हुआ। तो कहने का मतलब है कि चाहे दिल्ली में हमारी सरकार रही हो और चाहे राजस्थान में, हमारी सरकार ने हर वो काम किया है विकास के नाम पे। सबसे ज़्यादा आज भी मनमोहन सिंह जी का स्टेटमेंट छपा है, आपने देखा है कि मोदी जी बोलो तो इतना मत बोलो, कुछ करो भी। मनमोहन सिंह जी के बारे में उस वक्त कहते थे कि ये तो मौनी बाबा है। मौनी बाबा ज़्यादा बढ़िया थे, उन्होंने देश की अर्थव्यवस्था को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। मतलब मनमोहन सिंह जी के कार्यकाल को आज भारत देश का बच्चा बच्चा याद कर रहा है और मोदी जी को जिस जोश और खरोश से युवाओं ने, किसानों ने, मजदूरों ने, देश की जनता ने वोट दिया, जिस उत्साह से, वो उत्साह एकदम पंचर हो गया है। यानी वो धोखा, ये फील कर रहा है भारत का मतदाता कि हमारे साथ धोखा हो गया है। सिवाय बातें करने के, सिवाय जुमले करने के और हिंदू मुस्लिम का पोलराइज करने के, अभी भी आज जब भी चुनाव आता है किसी भी स्टेट में, इनकम टैक्स, ईडी, सीबीआई, आपको ये पता है मेरे भी, मेरे ऊपर भी ये हमला हुआ इनकम टैक्स का। आप बताइए, मेरे बारे में पता करिए, न मेरे कोई उद्योग है, न कोई मैं बहुत बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट हूँ। मतलब सरकार उस वक्त राजस्थान के गिराने के लिए भी, ये तो अशोक गहलोत जी चट्टान की तरह खड़े रहे, राजस्थान की जनता का उन पे भरपूर आशीर्वाद था कि उन्होंने सरकार गिराने के मंसूबे विफल कर दिए। और ये आपसे दावा कर सकता हूँ, जैसे सरकार गिरने नहीं दी, सरकार पूरे पाँच साल कांग्रेस की चल रही है, चलेगी, और 2023 में वापस राजस्थान में कांग्रेस की सरकार बनेगी और मोदी जी की सरकार की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। 2024 में राहुल गांधी जी जिस ढंग से सड़कों पे उतर आए हैं, पार्लियामेंट में भी पूरी तरह से वो बोलते हैं, और आपने देखा कि एक जो पेगासस जो सॉफ्टवेयर है उसका इस्तेमाल, उस पर कितना बड़ा सवाल खड़ा हो गया है। यानी हमारे देश की जनता की जासूसी हो रही है, ये बहुत शर्मनाक है।
आरटीडीसी अध्यक्ष राठौड़ के अजमेर आगमन पर अजमेर क्लब चौराहे पर पूर्व मंत्री जसराज जयपाल और पूर्व विधायक डॉक्टर राजकुमार जयपाल के नेतृत्व में कांग्रेस के पदाधिकारी एवं कार्यकर्ताओं ने भव्य स्वागत किया। इस अवसर पर महात्मा गांधी जीवन दर्शन समिति के संयोजक एवं पूर्व विधायक डॉक्टर श्री गोपाल बाहेती, देहात कांग्रेस के निवर्तमान अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह राठौड़, सौरभ बजाड़, बीरम सिंह रावत, कुलदीप कपूर, फकरे मोइन, शिवकुमार बंसल, विवेक पाराशर, रमेश सेनानी, वैभव जैन, मनोज जैन, महेंद्र चौधरी, आरिफ हुसैन, गुलाम मुस्तफ़ा, महेश ओझा, देशराज मेहरा सहित कई कांग्रेसी मौजूद रहे।